आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे 18 मई 2023 के पांच बड़ी NOTIFICATION के बारे में, जिसमें आपके लिए आज grade card भी अपडेट किया गया है। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की पहली बड़ी अपडेट के बारे में बात करते हैं और आपके लिए grade card जो है वो अपडेट कर दिया गया है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि 18 मई 2023 तक यहाँ पर स्टेटस आपके लिए अपडेट कर दिया गया है। इससे पहले जो लास्ट अपडेट आई थी grade card में वो 16 मई 2023 को आई थी, तो बहुत ज़्यादा दिन अभी नहीं हुए हैं, 48 आवर्स पहले ही आपका जो grade card है वो अपडेट किया गया था। 17 मई 2023 को आपका दिसंबर 2022 का theory exam result, revaluation result, साथ ही साथ जून 2022 का थ्योरी एग्जाम रिजल्ट और रिवैल्यूएशन रिजल्ट भी आया था। तो उसको आप चेक कर सकते हैं कि अगर उसमें आपकी कोई रिजल्ट की अपडेट आई थी तो वो grade card में आपके पब्लिश हुई है या फिर नहीं, ये चीज़ आप चेक कर सकते हैं। तो इसलिए आप एक बार grade card जरूर चेक करें। कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से एक नई अपडेट जारी की गई है, जिसमें आप चेक कर सकते हैं कि video recordings of online classes, यानी कि इग्नू की तरफ से जो ऑनलाइन क्लासेस ली जाती हैं उनका वीडियो रिकॉर्डिंग जो है यहाँ पर डाला गया है, उसका लिंक डाला गया है, तो आप इससे हेल्प ले सकते हैं। कोई क्लासेस अगर आपकी छूट गई हैं, कोई क्लासेस जिनको आप लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर उन सभी का जो वीडियो रिकॉर्डिंग का लिंक है वो डाला गया है, आप इसको चेक कर सकते हैं। कोलकाता रीजनल सेंटर की वेबसाइट पर आपको ये मिल जाएगा। इसके साथ ही मेरे telegram channel chauhan videos YT पर आपको इसका पूरा लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर भी मैंने ये पेज का लिंक जो है वो डाल दिया है, वहाँ पर से भी आप सीधा यहाँ पर पहुँच सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और भोपाल रीजनल सेंटर के अगर आप स्टूडेंट हैं तो M A P C, B S C general और बी एस सी के जो ओल्ड कोर्सेज है उनका प्रैक्टिकल शेड्यूल जो है वो आपके लिए यहाँ पर नज़र आ रहा है, जो कि 22 मई से आपके लिए शुरू हो रहे हैं और आपके 7 जुलाई 2023 जो है तब तक आपके जो ये प्रैक्टिकल्स है वो चलेंगे। तो पूरा शेड्यूल यहाँ पर आपके लिए दिया गया है। 22 जुलाई से ये प्रैक्टिकल्स का शेड्यूल जो है वो शुरू हो रहा है भोपाल रीजनल सेंटर के स्टूडेंट्स के लिए। M A P C, B S C general और बी एस सी के जो ओल्ड कोर्सेज हैं उनके प्रैक्टिकल यहाँ पर करवाए जा रहे हैं। भोपाल रीजनल सेंटर के स्टूडेंट जो है उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इग्नू की तरफ से आज दिसंबर 2022 का जो एग्जाम रिजल्ट है, थ्योरी एग्जाम रिजल्ट है, उसकी भी नई अपडेट आज आपके लिए जारी की गई, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि 18 मई 2023 को यहाँ पर स्टेटस आपके लिए अपडेट किया गया है। जून 2022 का रिवैल्यूएशन का रिजल्ट और जून 2022 का जो थ्योरी एग्जाम रिजल्ट है वो आज अपडेट नहीं किया गया। दिसंबर 2022 का थ्योरी एग्जाम रिजल्ट आपके लिए आज 18 मई 2023 को अपडेट किया गया है। साथ ही साथ दिसंबर 2022 का जो रिवैल्यूएशन का रिजल्ट है वो भी आपके लिए एक बार यहाँ पर फिर से 18 मई को अपडेट किया गया है। तो आप इनको चेक कर सकते हैं और साथ ही साथ आज grade card के ऊपर भी नई अपडेट आई है तो उसको भी आप चेक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।